पढ़ेंगे क्या इस लेक्चर में कि जो differentialequation होता है first order and higher degree, तो हम एन, एन डिग्री का जो है, अ, इक्वेशन लेकर चलेंगे। ऑर्डर जो रहेगा वो फर्स्ट ही रहेगा, बस डिग्री क्या रहेगी, ज़्यादा रहेगी, और इनको सॉल्व करने सीखेंगे। फिर इसमें कुछ पार्ट आ जाएँगे कि सॉल्वेबल फॉर एक्स है ना, solvable for P, solvable for X and solvable for Y. मतलब एक्स के लिए सॉल्व करना सीखेंगे, वाई के लिए सॉल्व करना सीखेंगे और पी के लिए सॉल्व करना सीखेंगे। जहाँ पर ये जो पी रहेगा, पी की वैल्यू हम ये समझ लेके चलेंगे कि ये dy बाय क्या है, dx है। ओके, तो ये धीरे धीरे हम सीखते हैं कि कैसे जो है फर्स्ट ऑर्डर और एन higher degree का differentialequation होता है, और पी के लिए कैसे सॉल्व करेंगे, क्यू के लिए कैसे, सॉरी पी के लिए कैसे सॉल्व करेंगे, एक्स के लिए कैसे सॉल्व करेंगे और वाई के लिए कैसे सॉल्व करेंगे। हम इस पूरे टॉपिक में जब हम first order and higher degree की बात करेंगे तो p की वैल्यू को ये लेके चलेंगे कि p की value dy by D x होता है। ठीक है, तो जो मोस्ट जनरल फॉर्म होता है, है ना, जो मोस्ट जनरल फॉर्म होता है किसका, first order and higher degree का, वो होता है ये p to the power n p one p to the power n minus one plus p two p to the power n minus two plus and so on plus p n equals to zero. ये जो है मोस्ट जनरल फॉर्म होता है किसका, जो है first order and higher degree differentialequation का। इसको ऐसा ही, ऐसा भी लिख सकते हैं हम, इस तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हैं इसी को, इसी को हम ऐसा एक्सप्रेस कर सकते हैं कि कोई differentialequation है जो कि f फंक्शन मान लेते हैं कि ये क्या है, x, y और p का फंक्शन है, जहां पर p की वैल्यू क्या लेके चलेंगे, dy by D x लेके चलेंगे। और ये है कैसा, ये कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है, this is equals to p to the power n plus, ये जो पी वन पी टू हमने कहा ना, ये पी वन क्या होगा, पी वन पी टू ये सब वाई के फंक-, एक्स वाई के फंक्शन रहेंगे, है ना, ऐसा लिख दिया। फिर प्लस में, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ प्लस नहीं आएगा, हाँ यहाँ प्लस आएगा, प्लस, और ये लिखेंगे पी वन, ठीक है, और ये क्या रहेगा, एक्स और वाई का फंक्शन रहेगा, इसके साथ में p to the power n minus one, फिर प्लस पी टू, ये भी क्या रहेगा, एक्स और वाई का फंक्शन रहेगा, और अब पी की power n minus two plus and so on plus कितना आ जाएगा, p to the power केवल p ही बचेगा, है ना, पी एन बोल दे इसे, पी एन और एक्स वाई का ये भी फंक्शन, और p की पावर डिक्रीज होते आ रही है तो बस यहाँ पर कोई भी पावर नहीं बचेगा। और अगर इसे जीरो के इक्वल कर दें तो यही कहलाता है first order and higher degree differential equation. यहाँ पर डिग्री कितनी रहेगी, यहाँ पर डिग्री रहेगी एन, क्योंकि हाईएस्ट डिग्री कितनी आ रही है पी की, एन आ रही है, इसलिए एन ऑर्डर का, सॉरी एन डिग्री का फर्स्ट ऑर्डर differentialequation ये कहलाएगा। ओके, तो ये होता है जनरल फॉर्म किसका, first order and higher degree का। तो इसी चीज को अगर हम इस तरीके से लिखते हैं तो ये भी जो है इसी का फॉर्म रहेगा, ठीक है। ये बस p की जगह पे dy by D x हमने लिख दिया है। अब यहाँ से कुछ कैटेगरी आएगी हमारे पास, इसको सॉल्व कैसे करना है, ठीक है, इसका सॉल्यूशन कैसे पता करेंगे, ठीक। तो सॉल्यूशन कैसे पता करेंगे वो हमें क्या-क्या कितने टाइप मिलेंगे, P के लिए सॉल्व करें, x के लिए सॉल्व करें, y के लिए सॉल्व करें, और यहाँ पर और भी कुछ फॉर्म्स मिलेंगे जो हमें पढ़ने रहेंगे और ये आपको नेक्स्ट पार्शियल differentialequation में भी काम आएंगे। एक रहेगा इसी में फोर्थ पार्ट जिसमें एक कोई एक वेरिएबल मिसिंग रहेगा, है ना, वन वेरिएबल जो रहेगा वो मिसिंग रहेगा, कोई एक वेरिएबल मिस रहेगा, ठीक है। और एक और फॉर्म रहेगा इसका जिसमें जो है होमोजीनियस दिया रहेगा, ये होमोजीनियस दिया रहेगा एक्स एंड वाई में। और एक और फॉर्म पढ़ेंगे सिक्स जिसे हम आ, बोलते हैं क्लेरियट फॉर्म, ठीक है। ये इतने सारे फॉर्म हमें करने रहेंगे डिस्कस, क्लेरियट्स फॉर्म, ये इतना सारा हमें पढ़ना है। तो एक एक करके करते हैं स्टार्ट और करेंगे सारा का सारा डिस्कस। और यहाँ पर जो हमारा फर्स्ट फॉर्म है वो क्या है, हम पढ़ेंगे solvableforp. क्या, equations solvable for P, P के लिए हमें कैसे सॉल्व करना रहेगा, ठीक है। तो P के लिए सॉल्व करने के लिए जैसे मान लो हमारे पास जो differentialequation दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पर ये जो differentialequation दिया हुआ है इस फॉर्म में, ठीक है, ये जो differentialequation दिया हुआ है, इस differentialequation को क्या करना है, इस differentialequation को हमें कुछ इस फॉर्म में कन्वर्ट कर देना है। कैसे फॉर्म में कन्वर्ट कर देना है, सॉल्व करना है इस differentialequation को और इसे कुछ इस तरीके से एक्सप्रेस कर देना है कि एक में क्या आ जाए, P आ जाए, माइनस में आर वन आ जाए, ठीक है, फिर दूसरे ब्रैकेट में P आ जाए, माइनस are to आ जाए, ऐसे करते करते मल्टीप्लाई के ही फॉर्म में p आ जाए माइनस आर एन आ जाए इक्वल्स टू ज़ीरो, यानी कि इसका फैक्टर्स के फॉर्म में एक्सप्रेस कर दें। जहाँ पर ये जो आर वन है, are to है, आर थ्री है, ये सभी के सभी क्या रहेंगे, ये फंक्शंस रहेंगे। किसके? ये ऐसे रहेंगे, या, या इसको ऐसा लिख दे, जितने भी आर आईज हैं ये क्या है, ये क्या है, एक्स और वाई के फंक्शन है, ठीक है। जैसे आर वन भी एक्स वाई का फंक्शन रहेगा, are to भी एक्स वाई का फंक्शन रहेगा, आर थ्री भी एक्स वाई का फंक्शन रहेगा, इस तरीके से रहेगा, ठीक है। अब जब हम इस फॉर्म में एक्सप्रेस कर लेंगे, क्या करना है, देखो फर्स्ट स्टेप में हमें यही करना है कि पहले इसको इस, इस फॉर्म में फैक्टर्स के फॉर्म में एक्सप्रेस कर देना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ से हर एक फैक्टर को लेंगे, ठीक है। जैसे पहले में हमने ले लिया कि p minus R one equals to क्या है, ज़ीरो है। अगर p minus R one equals to zero है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, तो क्या करेंगे, ऐसे एक एक फैक्टर ले लेंगे। ऐसा हमने पढ़ा है ना पहले, जब हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करते हैं पहली बार टेंथ में, तो हम क्या करते हैं, कुछ ऐसा फॉर्म रहता है एक्स स्क्वायर माइनस में फाइव एक्स प्लस में सिक्स इक्वल्स टू ज़ीरो, तो इसको एक्स माइनस टू और एक्स माइनस थ्री में करते ना ये ज़ीरो। अब ये ज़ीरो है तो इसको एक हर एक फैक्टर ज़ीरो के इक्वल लेते ना, x minus two equals to zero और x minus three equals to zero. तो सेम ऐसा ही वर्क हमें यहाँ पर करना रहेगा। जब हम इस फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे हमारे differentialequation को, तो एक एक फैक्टर को ज़ीरो के इक्वल ले लेंगे और इनको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो कुछ भी आएगा, जैसे p की वैल्यू तो है d y by d x है minus R one equals to zero है, इसको सॉल्व कर लेंगे। इसको सॉल्व करेंगे तो मान लो इसका जो सॉल्यूशन आया वो हम मान लेते हैं कि एफ वन एक्स वाई और कोई सा constant C one equals to zero आया, ओके। ऐसे ही दूसरा फैक्टर लेंगे हम, दूसरा फैक्टर क्या है, p माइनस में are to है, ये जीरो के इक्वल लेंगे, ये जीरो के इक्वल लेंगे तो यहाँ से क्या आएगा, d y by d x minus में are to, are to क्या एक्स वाई का फंक्शन है, इसे भी सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व करने के लिए करने के बाद मान लो इसका सॉल्यूशन जो आया वो एफ टू आ गया, और ये भी क्या रहेगा एक्स वाई और यहाँ पर कोई सा कांस्टेंट दूसरा आएगा, this is equals to zero. ऐसे करते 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 चले जाएँगे और हमें फाइनली क्या हो जाएगा, देखो आर एक सॉल्यूशन ये मिला, एक सॉल्यूशन ये मिला, ऐसे करते करते हमें क्या होगा, फाइनली एन, एन फैक्टर होंगे ना, यहाँ पर कितने फैक्टर होंगे, एन फैक्टर होंगे, जितने यहाँ पर पावर रहेगी मैक्सिमम उतने फैक्टर पॉसिबल होंगे, और उतने फैक्टर पॉसिबल होंगे तो हमारे पास यहाँ पर एन सॉल्यूशन मिलेंगे P minus R N equals to zero, यानी कि d y by d x minus R N equals to zero. यहाँ से हमें एन एच सॉल्यूशन मान लो एफ एन एक्स वाई और ये सी एन कांस्टेंट, यहाँ पर ये इतने सारे सॉल्यूशन मिल जाएंगे। और इन्हीं सारे सॉल्यूशन को अगर हम मल्टीप्लाई करके लिख देंगे, है ना, अगर हम कुछ इस फॉर्म में लिख दें इनको, देयरफॉर द रिक्वायर्ड सॉल्यूशन, क्या बोलेंगे, therefore the required solution, required solution जो होगा हमारे differentialequation का वो होगा बी ऑफ द फॉर्म, कौन से फॉर्म का होगा, F one X Y C one, F two X Y C two and so on, ऐसे मल्टीप्लाई में F N X Y C N equals to zero. ये हो जाएगा इसका differentialequation का सॉल्यूशन कुछ ही इस तरीके से, ठीक है। हमारे पास जो भी इक्वेशन दिया हुआ है पहले इस फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, क्या करेंगे, पहले इस फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, कन्वर्ट करने के बाद इनका सॉल्यूशन निकालेंगे, ठीक है। सॉल्यूशन निकालने के बाद हमारे पास ये जो C one C two C N रहेंगे ये सब आर्बिट्रेरी कांस्टेंट रहेंगे, और ये आर्बिट्रेरी कांस्टेंट जब अपन इंटीग्रल करते हैं ना तो ये सारे वही कांस्टेंट रहेंगे अपने, और इनको क्या करेंगे, सॉल्व कर लेंगे, मतलब ये सारे सॉल्यूशन हैं और इनको मल्टीप्लाई करके लिख देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, आ, जो भी हमारे पास गिवन differentialequation है उसका सॉल्यूशन आ जाएगा। फॉर एग्जांपल, अगर एग्जांपल के लिए अपन यही क्वेश्चन ले लेते हैं जो अभी मैंने फैक्टर करके आपको बताया कि p square minus five p plus six ले लेते हैं, तो p square minus five p plus six क्या हो जाएगा, p minus two p minus three equals to zero, है ना, वेरी सिंपल वे में, है ना, इजी ये तो। देखो यहाँ से कैसा कर लिया हमने, इसको लिख दिया ऐसा, कैसा, आ, p square minus five p plus में सिक्स इक्वल्स टू जीरो है, वही splitting the middle term, p square minus में टू पी माइनस में थ्री पी प्लस में फाइव सिक्स इक्वल्स टू कितना जीरो। अब क्या आ जाएगा, पी माइनस टू और p minus three this is equals to zero. तो पहला क्या आ जाएगा, p minus two equals to zero, और दूसरा क्या आ जाएगा, p minus three equals to zero. अब p minus two equals to zero यानी कि d y by d x minus two equals to zero और ये d y by d x minus में थ्री इक्वल्स टू जीरो। यहाँ से क्या आ जाएगा, d y equals to two d x, और इंटीग्रेशन करेंगे इसका तो y equals to two x plus में सी वन, और यहाँ से इसका इंटीग्रेशन करेंगे सेम ऐसा ही, तो क्या मिल जाएगा, y equals to three x plus में सी टू। ये दो सॉल्यूशन हमें मिल गए इस तरीके से। और इसी को हाँ कुछ जगह आप ऐसा भी देखना, देखने को मिल सकता है कि ये कांस्टेंट है, सेम सेम ऐड कर रहे हो, सेम भी कर सकते हैं ना। तो इसका मतलब जो हमारा जो सॉल्यूशन रहेगा, देयरफॉर जो सॉल्यूशन रहेगा, रिक्वायर्ड सॉल्यूशन जो रहेगा वो क्या हो जाएगा, एक इन्हीं को एक साथ करके लिख दो, है ना, x का भी फंक्शन, y का भी फंक्शन और c का कांस्टेंट का भी फंक्शन। तो क्या आ जाएगा, y इस इन सबको इधर लेके आ जाओ, माइनस में टू एक्स माइनस में c, सी वन को c लिख दो। ऐसे ही यहाँ पर y minus three x minus c और this is equals to zero. तो ये हो जाएगा हमारा गिवन differentialequation का सॉल्यूशन, ठीक है। ऐसा ही वर्क हमें करना रहेगा। कस नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो ये ले लेते, थोड़ा सा डिफिकल्ट है ना, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं। पी स्क्वायर प्लस में two p y sec x plus में वाई स्क्वायर, ऐसा कुछ हमारा differentialequation दिया हुआ है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या करना पड़ता है, फैक्टर्स पता करने पड़ते हैं। अब अगर आप इसका फैक्टर बनाने जाओगे ना तो फिर थोड़ा प्रॉब्लम का सामना हो सकता है, करना पड़ जाए। वैसे तो कोशिश करते हैं अपन यहाँ से अप्लाई कर देते हैं भाई इस पे कौन सा formula, minus b plus minus b square minus four a c. तो यहाँ से देखो, अगर यहाँ से हम देखें तो क्या मिलेगा, ये तो क्या हो गया पी स्क्वायर, यानी कि यहाँ से जो ए की वैल्यू है वो कितनी हो गई, वन हो गई, और बी की वैल्यू जो आएगी हमारे पास कितना, पी को छोड़ दो, बाकी कितना बचा टू वाई सेक एक्स बचेगा, और सी की वैल्यू जो है कितना है, पूरा का पूरा वाई का स्क्वायर है। ये सारी वैल्यूज ले जाके यहाँ पर पुट कर देते हैं, तो माइनस में टू वाई सेक एक्स आ जाएगा plus minus b square, b की जगह पर कितना है ये है, इसका स्क्वायर फोर, वाई का वाई स्क्वायर, सेक का स्क्वायर सेक स्क्वायर एक्स, माइनस में फोर ए सी होता है, तो फोर ऐसा का ऐसा, ए की वैल्यू वन है और सी की वैल्यू कितनी है वाई स्क्वायर, तो ये आ गया अपॉन में टू ए, ये ऐसा बन जाएगा। अब देखो फोर को कॉमन करके ये टू को कैंसिल आउट कर दो, फोर को कॉमन करके अगर टू को कैंसिल आउट कर देंगे तो हमारे पास कितना बचेगा, यहाँ से माइनस में वाई बचेगा, और देखो यहाँ पर सॉल्व करके देख लेते हैं इसको, स्क्वायर रूट में हमारे पास कितना है, फोर को कॉमन करके बाहर निकाल दिया, वाई स्क्वायर को कॉमन कर लो, तो क्या बचेगा हमारे पास, sec, sec square x minus में वन बचेगा, और sec square x minus one को हम क्या बोल सकते हैं, टेन स्क्वायर एक्स बोल सकते हैं बाय द आइडेंटिटी, है ना, हमने यही तो पढ़ा, वन प्लस में क्या होता है, one plus tan square x equals to होता है कितना, सेक स्क्वायर एक्स। तो ये वन को इधर भेज दोगे, sec square x minus one की जगह पर क्या जाएगा, टेन स्क्वायर एक्स, तो स्क्वायर रूट में कितना वाई स्क्वायर और कितना टेन स्क्वायर एक्स, तो ये स्क्वायर से ये रूट कैंसिल, तो वाई टेन एक्स बचा, यानी कि वाई को भी कॉमन कर दें तो हमारे पास जो वैल्यू बचेगी d y by d x की वो ये बचेगी कि ये क्या आ गया, माइनस में वाई ब्रैकेट में plus minus x plus minus sorry माइनस में y ब्रैकेट में sec x plus minus जो है टेन एक्स, ये हमारे पास d y by d x की वैल्यू आ जाएगी। अब यहाँ से वही वेरिएबल सेपरेबल वाला काम कर लेते हैं कि डी एक्स को इधर भेज देते हैं और वाई को इधर भेज देते हैं, तो क्या आ जाएगा डी वाई बाय वाई और फिर क्या आ जाएगा माइनस में sec x plus minus tan x आ जाएगा। अब क्या करें, यहाँ से एक बार पॉजिटिव साइन ले, एक बार नेगेटिव साइन ले और इसका इंटीग्रेशन कर दें, है ना। और इंटीग्रेशन इंटीग्रेटिंग इंटीग्रेशन करते हैं अगर तो हमें क्या मिल जाएगा, one d y by y का लॉग वाई आ जाएगा और सेक एक्स का इंटीग्रल कितना, log log sec x plus tan x और टेन एक्स का इंटीग्रल लॉग सेक एक्स और लॉग में ही इसको भी प्लस कर लो और लॉग लगा ही है तो इसको भाई लॉग का फॉर्मूला इस पूरे पे लगा दो और पूरे पे लगा देंगे तो डिवाइड वाला काम हो जाएगा, है ना। माइनस को कॉमन कर लेते हैं यहाँ से, ये ये रूल पढ़ा है ना अपन ने, लॉग एम माइनस में अगर लॉग एन होता है तो क्या आ जाता है, लॉग एम बाय एन हो जाता है। यहाँ से माइनस को साइन कॉमन कर लिया तो कांस्टेंट सी क्या हो जाएगा, अपॉन में आ जाएगा। फिर यहाँ से देखो ये भी माइनस में ही है तो वन अपॉन कर देंगे तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो सी ऊपर आ गया, ये अपॉन में आ गया और लॉग से लॉग को कैंसिल कर दिया तो y की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से, c अपॉन में sec x ब्रैकेट में sec x plus tan x और sec x को क्या लिख सकते, वन अपॉन sec x को क्या लिख सकते हैं, cos x लिख सकते हैं। तो यहाँ से y की वैल्यू आ गई y c cos x upon में sec x plus tan x। और सेम ऐसे ही अगर नेगेटिव साइन लेते हैं यहाँ पे तो ये आ जाएगा, है ना, इंटीग्रल पूरा का पूरा वैसा का वैसा ही, ये माइनस साइन यहाँ पे भी है, माइनस साइन यहाँ पे भी है, तो एक काम करते हैं, है ना, माइनस साइन को कॉमन कर लेते हैं, लॉग का फॉर्मूला लगा देते तो ऐसा हो जाएगा, माइनस है तो इसको उल्टा कर दो, उल्टा कर दोगे सी सेक एक्स अपॉन में sec x plus tan x, ये आ जाएगा आपका वाई का, वाई की वैल्यू जब लॉग को लॉग से कैंसिल आउट कर दोगे, ये हो गया आपका आंसर। एक, एक ये आ गया और एक ये आ गया, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके लिख देंगे, बस हमारा क्या आ जाएगा, एक सॉल्यूशन आ जाएगा। तो इस सम को देखिए, यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ पर दिया है आपको p square plus two p y cot x minus में वाई स्क्वायर। तो सेम वही काम करना हमें, है ना, क्या करना है, फॉर्मूला मेथड अप्लाई कर देना यहाँ पर। तो a की वैल्यू कितनी है यहाँ से, a की वैल्यू कितनी हो गई वन और b की वैल्यू कितनी होगी यहाँ से, बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से आपके पास, बी की वैल्यू आ जाएगी टू वाई और कितना कॉट एक्स, कॉट एक्स, और सी की वैल्यू आ जाएगी माइनस में वाई का स्क्वायर। ये सारी वैल्यूज फॉर्मूला मेथड में रख दो, माइनस बी, ये कलर नहीं ठीक है, ये थोड़ा ठीक रहेगा, या फिर ये ले लें, माइनस बी यानी कि माइनस में two y cot x plus minus b square, two का स्क्वायर फोर, वाई का स्क्वायर वाई स्क्वायर, कॉट का square cot square x, minus यहाँ पहले से है तो क्या आ जाएगा यहाँ पर प्लस में फोर वाई स्क्वायर। देखो फोर वाई स्क्वायर दोनों जगह से कॉमन कर लो तो बाहर जाएगा कितना टू वाई बचेगा, और टू को कॉमन करके कट कर दो, देखो क्या आएगा, इसको अगर सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा two y cot x plus minus four y square को कॉमन करोगे क्या आएगा टू वाई आएगा, और इंटे इन, इन स्क्वायर रूट के अंदर कितना बचेगा कॉट स्क्वायर एक्स प्लस में वन इतना बचेगा, पूरे के अपॉन में टू, टू को कॉमन करके क्या कर दिया कट कर दिया, और वन प्लस कॉट स्क्वायर क्या होता है कॉसेक स्क्वायर होता है, स्क्वायर से रूट कैंसिल तो क्या बचेगा कॉसेक बचेगा, यानी कि हमारे पास p की वैल्यू ये आ गई। P की वैल्यू ये आ गई तो एक बार क्या करेंगे माइनस साइन लेंगे यहाँ का और एक बार यहाँ का प्लस साइन लेंगे, है ना। माइनस साइन लेंगे तो क्या प्लस साइन लेंगे तो माइनस क्या आ जाएगा हमारे पास ये वैल्यू आ जाएगी एक बार और एक बार ये वैल्यू आ जाएगी, और अगर ये वैल्यू आ जाती तो यहाँ से इसका इंटीग्रेशन कर देते हैं। देखो ये वैल्यू ले लिया अपन ने, ये फर्स्ट वाला ले लिया, ठीक है, और ये वैल्यू ले ली और यहाँ से हमने क्या करा वेरिएबल सेपरेबल, है ना, सेपरेट कर दिया। वाई पी को क्या लिख सकते हैं, पी को हम लिख सकते हैं d y by d x equals to कितना वाई और कितना कॉसेक एक्स के साथ में माइनस में कितना कॉट एक्स, ऐसा ये y को अपॉन में डी एक्स को इधर भेज दिया तो कितना आ जाएगा डी वाई बाय वाई और दिस इज इक्वल्स टू कितना जो है कॉसेक एक्स माइनस में कॉट एक्स के साथ में कितना आ जाएगा डी एक्स आ जाएगा। अब कॉसेक एक्स का इंटीग्रल कितना होता है, कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे तो कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा टेन एक्स अपॉन में टू, और कॉट एक्स का क्या होता है लॉग में साइन एक्स होता है, और कांस्टेंट भी क्या करेंगे लॉग में ही ऐड कर देंगे, ओके, और कांस्टेंट अगर लॉग में ऐड कर देंगे तो यहाँ पर फिर फॉर्मूला लगा देते हैं, ठीक है। टेन एक्स अपॉन टू को अगर हम एक्सप्रेस करना चाहें तो क्या लिख पाएंगे, देखो यहाँ से ये हो जाएगा हमारा, ठीक है, कि ये जो यहाँ पर अगर अपन अप्लाई करते हैं, क्या यहाँ पर अगर हम ये बोल देते हैं कि ये जो सॉल्यूशन आया है यहाँ पर लॉग को सॉल्व करते हैं, तो log m plus log n क्या होता है, log m n होता है, तो ऐसा लिख सकते हैं। और उसके बाद साइन टेन को क्या लिख सकते हैं, साइन अपॉन में कॉस लिख सकते हैं, और साइन टू थीटा का यहाँ पर फॉर्मूला लगा देंगे तो two sine x by two और कॉस एक्स बाई टू हो जाएगा, और कॉस से कॉस से कॉस ये कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा log two sine square x by two आ जाएगा। और log two sine square x by two अगर आ जाता है तो यहाँ से फिर से ये formula cos two theta equals to क्या होता है, one minus sine square theta by two, और यहाँ से two sine square x by two की वैल्यू पता कर लेते तो ये आ जाएगा, है ना। यानी कि अगर इधर थीटा बाई टू होगा तो यहाँ पे वन माइनस कॉस थीटा आ जाएगा। इसका मतलब ये कितना आ जाएगा, लॉग कितना वन माइनस कॉस थीटा आ जाएगा, ठीक है। और प्लस में क्या है, सी है, ठीक है, प्लस में सी है तो ये लॉग सी है, ठीक है, तो इसको ऐसा लिख सकते हैं अपन, और इधर लेके जाएँगे तो इधर आ जाएगा, ठीक है, और ये हमारा हो जाएगा solution log, sorry log cancel होगा तो y one minus cos x plus c. ऐसे ही दूसरा सॉल्व करेंगे अपन, दूसरा सॉल्व करेंगे तो हो सकता है प्लस में आ जाए, उन दोनों को उन सबको मल्टीप्लाई करके लिख देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, सॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से SOLVABLEFORP, ठीक है, SOLVABLEFORP वाले क्वेश्चन को सॉल्व करना है। सबसे पहले हमें जो क्वेश्चन दिया रहेगा, है ना, क्या सीखा हमने, सबसे पहले हमें जो भी क्वेश्चन दिया रहेगा उसको क्या करना है, p minus r one, p minus r two and so on, ऐसे फॉर्म में सॉल्व कर लेना है। फिर इसको क्या करना है, जीरो के इक्वल, यानी कि p minus r one equals to zero, इसको सॉल्व कर लेना है। फिर p minus p minus r two equals to zero, इसको सॉल्व कर लेना है। इनके साथ के सॉल्यूशन आएँगे, उनको सबको मल्टीप्लाई करके लिख देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये तरीका है। ऐसे ही ये एक और क्वेश्चन है, हम चाहें तो इसको भी सॉल्व कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। D y by D x को ही हम क्या बोलते हैं, पी बोलते हैं। तो ये जो d y by d x का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, इसे क्या लिख देंगे, पी स्क्वायर लिख देंगे। ये y माइनस एक्स और ये भी पी हो जाएगा, माइनस में y। अब यहाँ से अगर हम देखें तो क्या कर सकते हैं, सेपरेट करके लिख दें अगर, ओके, इसी को सेपरेट करके लिख दें अगर x p का स्क्वायर माइनस में y p, सॉरी प्लस में, और माइनस में x p माइनस में y, इन दोनों को ले लें और इन दोनों में से क्या कर दें, ऐसा लिख दें एक्स स्क्वायर एक्स पी का स्क्वायर माइनस में एक्स पी, इन दोनों में से एक्स पी को कॉमन कर दें तो कितना बचेगा पी माइनस वन, और इसके आगे वाई पी माइनस वाई है तो इसमें से वाई को कॉमन कर दे तो पी माइनस वन। अब यहाँ से पी माइनस वन को कॉमन कर दो तो कितना एक्स पी प्लस वाई बचेगा, this is equals to zero, है ना। अब यहाँ से इसको ले लो और इसको ले लो तो कितना आ जाएगा p minus one equals to zero, यानी कि d y by d x minus one equals to zero. और इसका मतलब क्या हो जाएगा, this is this implies that d y equals to कितना आ जाएगा डी एक्स, और इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आ जाएगा y equals to x plus one, x plus c one या सी, और इसको इधर लेके आ जाओ तो y minus x minus c equals to zero. एक सॉल्यूशन ये हो गया। और अगर हम इसके बाद दूसरा वाला सॉल्व करें, दूसरा क्या है, दूसरा है हमारे पास एक्स पी प्लस में y इक्वल्स टू जीरो, इसको सॉल्व करो तो क्या आ जाएगा x d y by d x equals to minus में वाई, वाई को अपॉन में और डी एक्स को उधर, तो क्या आ जाएगा हमारे पास डी वाई अपॉन में वाई इक्वल्स टू माइनस में डी एक्स अपॉन में एक्स। इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो log y equals to minus में लॉग एक्स और प्लस में कांस्टेंट भी लॉग में ऐड कर दो, इसको इधर लेके आ जाएंगे तो प्लस हो जाएगा, तो लॉग y प्लस में कितना लॉग x इक्वल्स टू कितना लॉग c, लॉग का फॉर्मूला लगा दो तो क्या आ जाएगा log y into x equals to log में c, लॉग से लॉग कैंसिल, तो x y equals to c, यहाँ से क्या आ जाएगा x y minus c equals to zero. एक सॉल्यूशन ये आ गया और एक सॉल्यूशन हमारा जो दूसरा है वो क्या आया है, ये सॉल्यूशन आया है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके लिख दें x minus y minus c into x y minus c equals to zero, तो ये हमारे गिवन differentialequation का सॉल्यूशन हो जाएगा।